चलते हैं, हमारे संवाददाता अंजनी हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अंजनी, एक राहत भरी खबर उन लोगों के लिए जो काफी परेशान थे कि LockDown है जो वो आगे 30 अप्रैल तक कहें या फिर उससे आगे भी जारी रहेगा, ऐसी बातें सुनने को आ रही थी लगातार। लेकिन अभी जिस तरीके से राजीव गौबा ने बयान दिया है और कहा है कि अभी सरकार की ऐसी कोई मंशा नहीं है, राहत की खबर है ये। लेकिन फिलहाल जिस तरीके से अगर हम राजधानी की बात करें, वहां पर क्या अब LockDown का असर देखने को मिल रहा है? पहले ये तस्वीर आप अंजनी दिखाएं।
देखिए पुनीता, LockDown का असर जरूर है, लोग घरों से कम निकल रहे हैं, लेकिन हम थोड़ी पहले तस्वीर दिखाते हैं।
जी।
इस वक्त मैं लालपुर चौक में हूँ।
हम्म।
लालपुर चौक का इलाका देख सकते हैं, आना जाना लोगों का जरूर लगा है, कम जरूर हुआ है, लेकिन सबसे मतलब इस बीच में जो खबर ये है कि जो सब्जी बाजार जो लालपुर के इलाके में है या फिर डेली मार्केट का सब्जी बाजार बोले, वहाँ लोगों की भीड़ काफ़ी रहती है। और इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि वहाँ जो है बाजार में लोग जो है, जो दूरियाँ मेंटेन करना है, लोगों को आपस में बहुत नज़दीक नहीं आना है, तो इन चीज़ों की अनदेखी ज़रूर हो रही है। तो ये प्रशासन को ज़रूर देखना होगा, लेकिन प्रशासन तो लगातार काम कर रही है, हमें समझना होगा कहीं ना कहीं हमारी जो समझदारी है, सब्जी बाजार पहुंचने के बाद ये समझदारी गौन हो जाती है, गुम हो जाती है।
हम्म। हम्म।
देखिए, हर इलाके में सुबह से पुलिस प्रशासन के जो लोग हैं लोगों को समझा रहे हैं, 24 तारीख से ही लोगों को समझा रहे हैं और घंटों खड़े रहते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
ट्रैफिक पुलिस के जवान हो या ट्रैफिक या अन्य जो पुलिस के जो जवान हैं या इंस्पेक्टर हैं, वो लोग घंटों धूप में खड़े रहते हैं। तो आप समझ सकते हैं उनका जो दर्द है, उनकी जो सेवा है, वो लोगों को समझना चाहिए। वो हमारे लिए सड़कों पे हैं, हमारे लिए खड़े रहते हैं और हम उनकी बातों को नज़रअंदाज करेंगे तो ये परेशानी जो है आ, ये हम हम ही को झेलना होगा। तो ये सब्जी बाजार में जो लोग आ रहे हैं, लगातार निवेदन कर रहे हैं कि आप एक जो दूरी है, जो डिस्टेंस मेंटेन करना है, वो ज़रूर करें। ये थोड़ी सी लापरवाही से जो है बड़ी मुसीबत आ जाएगी। और ये हम ज़रूर कह सकते हैं कि ये झारखंड में अभी तक कोई भी एक मरीज़ नहीं आया है पॉजिटिव, और लगातार जो टेस्ट है वो ज़रूर हो रहे हैं, रिम्स में हो रहा है, एमजीएम हॉस्पिटल जमशेदपुर में हो रहा है, लेकिन हमारी लापरवाही से जो है परेशानी बढ़ सकती है। तो ये सब्जी बाजार, कई सब्जी बाजार में तो भीड़ हमने बहुत कम देखी है, लेकिन लालपुर बाजार की बात करें या डेली मार्केट सब्जी मंडी की बात करें, वहाँ लोगों की भीड़ ज़रूर है और वहाँ ये चीज़ें हम नहीं देख पा रहे हैं, जो एक चिंता का विषय है।
हम्म।
कहीं ना कहीं हम प्रधानमंत्री की बातों को कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की बातों को, डीजीपी की बातों को और जो पुलिस प्रशासन के जो लोग हैं उनकी बातों की हम अवहेलना कर रहे हैं। तो ये हमारी समझदारी होनी चाहिए। और जो सब्जी लेने जो लोग निकल रहे हैं, और कोशिश करें सुबह सब्जी लेने के लिए निकलें, ज़रूरत की चीज़ें लें और तुरंत घर वापस चले जाएं।
जी।
और ऐसे छठ महापर्व भी है तो आज छठ का भी खरीदारी लोग करने निकले हैं।
हम्म।
तो जहां कोरोना वायरस का प्रकोप है उस बीच कई लोग जो छठ करते हैं उन लोगों से हमारी बातचीत हुई तो उन्होंने जरूर का ये बताया कि इस बार का जो छठ होगा माँ से यही लोग कामना करेंगे छठ मैया से कि ये जो कोरोना वायरस है इसका प्रभाव भारत से जल्दी हट जाए, लोग सुरक्षित रहें, लोग अच्छे से रहें, लोग हेल्दी रहें।
हम्म।
तो ये एक अलग सन्नाटे के बीच में ये जो पर्व मनाया जाएगा तो उसमें उन लोगों ने ये भी कहा कि इस बार छठ घाटों में नहीं जाएंगे, घर में छत पे ही करेंगे और इस बार खरना जो होगा लोगों को नहीं बुलाएंगे।
हम्म। जी।
तो ये एक, एक अच्छी पहल है, मतलब इस पहल का स्वागत हम लोग जरूर करते हैं और सभी लोगों को ये, ये मतलब इन चीज़ों को पालन करना चाहिए ताकि हम आगे भी सुरक्षित रहें।
जी।
और जिस तरह से आपने जो बताया कि केंद्र
बिल्कुल अंजनी, लोगों को भी इस बात की बात का पालन करना चाहिए कि जिस तरीके से अभी त्योहारों का सिलसिला जारी है, नवरात्र चल रहा है और छठ पूजा की भी शुरुआत हो चुकी है। हालांकि प्रशासन लगातार यही अपील कर रही है कि छठ पूजा है लेकिन आप घा, घाटों पर ना जाएं, भीड़ इकट्ठा ना करें और कहीं ना कहीं लोग भी जागरूक है। लेकिन जिस तरीके से अगर हम कहें सरकार लगातार सजग है और प्रशासन पूरी तरीके से मुस्तैद है, लेकिन जिस तरीके से लोगों की आवाजाही सड़कों पर दिख रही है वो प्रशासन के लिए कहीं ना कहीं चुनौती बनती हुई जा रही है क्योंकि लोग मानने को तैयार नहीं है। अंजनी, क्या आपके पास कोई पुलिस फोर्स वहां पर तैनात है जिनसे आप बात कर सके और बातचीत करने की कोशिश कीजिए कि ये वक्त उनके लिए कितना चुनौतीपूर्ण होता जा रहा है क्योंकि लोग सुन नहीं रहे हैं, किस तरीके से वो लोगों को हैंडल कर रहे हैं?
यहाँ देखिए कई ट्रैफिक के जवान हैं और यहाँ पे जो है सुबह से वो लोग ड्यूटी में हैं, तो हमारी सुरक्षा के लिए हमें लगातार ये लोग बता रहे हैं। तो ये, ये देखिए ये लगातार यहाँ लोगों को बता रहे हैं, तो इनसे एक बार बात करने का भी कोशिश करते हैं कि आखिर लोग जो है समझते क्यों नहीं है।
जी।
आ, थोड़ा इधर आएंगे थोड़ा। देखिए ये लोग जो है 24 तारीख से ही, आ, ये देखिए 24 तारीख से ही
देखिए अंजनी, जो तस्वीर हम देख रहे हैं, लोग लगातार सड़कों पर आ जा रहे हैं लेकिन वो किसी को रोकने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, पूछताछ नहीं कर रहे हैं कि आखिर लोग कहां जा रहे हैं, क्योंकि सरकार ने साफ हिदायत दी है कि आप लोगों से पूछताछ करें, जो जरूरी सामान लेने के लिए घर से निकल रहे हैं उनको जाने दिया जाए, बाकी को आप पूछताछ करके घर वापस लौटाए। लेकिन जिस तरीके से तस्वीर सामने आ रही है, जो ट्रैफिक पुलिस है वो कुछ करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं।
देखिए पुनीता, हम एक तस्वीर दिखाते हैं।
हम्म।
आगे भी जो आप खाकी वर्दी में पुलिस देख सकते हैं, वहाँ लोगों से पूछताछ कर रहे हैं और ये लोग सुबह से यहाँ पे हैं, कई लोगों को समझा बुझा कर घर भेजा। ये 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 जो ड्यूटी है, लगातार लोगों को आप लोग समझाते रहते हैं, लेकिन फिर भी लोग मान नहीं रहे हैं। क्या मतलब ऐसे में आप लोगों को क्या लगता है, कितना चुनौती भरा ड्यूटी लग रहा है?
सर हम हम लोग छः बजे सुबह से ड्यूटी में आते हैं और दस बजे रात तक रहते हैं। दस बजे के बाद फिर हमारा पीसीआर लोग जो थाना के लोग रहते हैं, हम लोग समझाते हैं, दिन भर पूछते हैं, चेक करते हैं कहाँ जा रहे हैं। कोई बोलता है, कुछ लोग तो सही जाते हैं और कुछ ऐसा परसेंट जो है लफन जो नहीं मानता है, ऐसे लोग हम समझाते हैं मत जाओ, एक आध काम लो, सब्जी लो लिया, सर से निकल जाओ, घर चल जाओ, समझाते हैं हम लोग, लेकिन कुछ लोग नहीं मानता है।
आप लोग भी घंटों खड़े रहते हैं, ऐसे में आप लोग के लिए भी तो परेशानी है, धूप है।
हाँ, परेशानी तो है सर, हम लोगों को परेशानी तो है ही, लेकिन क्या कि देश में ऐसा आफत हो गया तो परेशानी तो झेलना ही पड़ेगा।
तो देखिए पुनीता, ये लोग आप Ranchi के हर चौक चौराहे में जाएंगे तो सुबह से ये लोग तैनात रहते हैं।
हम्म।
देखिए आगे भी वहाँ पूछताछ हो रही है, तो ये लोग लगातार काम करते रहते हैं।
जी।
लेकिन जब ये लोग उस वक्त परेशान हो जाते हैं जब जो कई लोग जो घूमने निकलते हैं कि किस तरह का बंद का नज़ारा है, तो वैसे लोगों को दंडित भी करते हैं। और दंड देने का जो उपाय है बड़ा अच्छा है, थाने ले जाया जाता है और वहाँ एक घंटा कोरोना वायरस को लेकर एक फिल्म बनी है, उसको लोग बैठा कर दिखाते हैं और फिर रिएक्शन जानना चाहते हैं।
हम्म।
तो ये पनिशमेंट देने का एक अच्छा तरीका है और तभी लोग चेतेंगे।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन हाँ, हम Ranchi के लोगों से अपील करेंगे पुनीत।
बिल्कुल अंजनी, लोगों को जो है जागरूक करने की बेहद आवश्यकता है। लगातार प्रशासन मुस्तैद है और अपनी तरीके से पूरी पहल कर रही है कि लोग घरों से बाहर ना निकले, लेकिन लोग जिस तरीके से आ, देखा जा रहा है कि मानने को तैयार नहीं है। धूप में खड़े होकर ट्रैफिक पुलिस बात करे, जवान है वो लगातार मुस्तैद है, उनके लिए भी काफी चुनौती भरा ये समय है और साथ देना होगा लोगों को, इस समस्या को समझना होगा, तभी जो है इस जंग से हम जीत पाएंगे, इस बीमारी से हम जीत पाएंगे। चलिए अंजनी, तमाम बातचीत के लिए, तमाम तस्वीरों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो लगातार जगह जगह की तस्वीर हम दिखा रहे हैं कि किस तरीके से लोग जो है LockDown के बावजूद भी घरों से बाहर निकल रहे हैं और एक ये कहीं ना कहीं जो है पुलिस प्रशासन के लिए परेशानी बनती जा रही है।